नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रीतिका लोनिया और आप देख रहे हैं Captain Pritika। मेरे दो बच्चे हैं और इसीलिए ये डिसाइड करने के लिए कि कौन सा COT सबसे सही रहेगा, बहुत ही मुश्किलों का सामना करना पड़ता, बहुत रिसर्च करनी पड़ी थी और हम लोगों ने काफ़ी सारा COT एक्चुअल में ट्राई भी किया। तो इसीलिए मुझे लगा कि वीडियो बनाना चाहिए कि अगर आप भी CRIB या COT ख़रीदना चाह रहे हैं अपने नए बच्चे के लिए या बच्चा जो आने वाला है उसके लिए, तो ये गाइड अगर आप देख लो तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी ये डिसाइड करने में के लिए कि कौन सा COT सही रहेगा छोटे बच्चे के लिए। तो वैसे तो बहुत सारे टाइप के कॉट्स होते हैं, Wooden Cots होते हैं, ऐसे CRIB होते हैं जो बेड से अटैच हो जाते हैं, मतलब एक टाइम के बाद आप उसको बेड से अटैच कर सकते हो, वापस निकाल भी सकते हो। ऐसे भी COT होते हैं जो फोल्ड हो जाता है पूरा और उसको आप कैरी करके कहीं पर भी ले जा सकते हो। वो भी मैंने यूज़ किया और बहुत लंबा ट्रैवल किया उसके साथ में, सब आपको बताऊँगी। पर सबसे पहले जिस COT या CRIB के बारे में बात करना चाहती हूँ वो उस COT के बारे में जिसको मैंने सबसे ज़्यादा टाइम तक, लंबे टाइम तक यूज़ किया है, वो है एक Wooden Cot. ये बिल्कुल यही वाला COT हमने यूज़ किया था। सबसे अच्छी फीचर्स जो कि इसकी थी वो ये थी कि यहाँ पर ना ऊपर में एक मस्क्यूटो नेट लगाने का ऑप्शन था। तो क्या है, मच्छर से बचाना बहुत ज़रूरी है बच्चों को, हम सबको पता है, तो वो एक अच्छा ऑप्शन था। सेकंड था ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट ये इस तरह से ऐसे खुल जाता है। जब बच्चा लंबा होने लग जाए, बड़ा होने लगे, तो उसको एज अ बेड भी आप यूज़ कर सकते हो। ये पूरा ऐसे खुल जाएगा। हमने इसको एज ए कभी यूज़ किया नहीं, बट ऐसे कर सकते थे। तो ये पार्ट भी इसका बहुत अच्छा है। यहाँ पे एक छोटा सा क्लिप है जिसको खोल के ये वाला जो पूरा पार्ट है ना, ये इस तरह से खुल जाता है ताकि आप बेड से भी अटैच कर पाओ ऐसे, और अगर चाहो तो बच्चे को उतारना है या चढ़ाना है, ईजी करना है तो उसके लिए भी कर सकते हो। तो ये बहुत ही ईजीली खुल जाता है ये क्लिप, बहुत मुश्किल वाला कुछ नहीं है। और लास्ट में इसकी जो व्हील्स है ये बहुत काम आए थे मेरे। यहाँ पे जो आप इमेज देख रहे हो आपको सम आइडिया लग जाएगा कि कितना बड़ा ये COT था। इसमें ये दो बच्चे, आई थिंक इसमें छः सात महीने के होंगे जब जब ये इमेज ली गई थी। आई थिंक ये नीचे जो प्लास्टिक वाला कपड़ा लगाया हुआ है इसको देख के समझ में आ रहा है काफ़ी छोटा था उस टाइम में। तो यहाँ पर देख रहे हो, क्योंकि मेरे दो बच्चे थे तो बीच में तकिया लगाकर इस तरह से दोनों को सुलाया हुआ है। मैं क्या करती थी, इसमें सुला के फिर इसको यहाँ से इसको धीरे धीरे हिलाते रहती थी। नीचे इसके टायर्स है वो आपको मैं आगे दिखाऊंगी। तो इसको इस तरह से इस तरह से धीरे धीरे हिलाती रहती, तो दोनों लेटे लेटे उनको नींद आ जाती थी इसमें। तो it was very much easier for me कि गोदी ले लेके घूमना नहीं पड़ता, इसमें सुला दिया। So I use to like ऐसे हिलाते रहती थी एंड इन दोनों को नींद आ जाती थी। तो दिस वॉज वेरी हेल्पफुल। और इसको देख के आप ये भी समझ सकते हैं कि अगर एक ही बच्चा है तो वो बीच में सोएगा तो उसको काफ़ी स्पेशियस मिलेगा, ये स्पेस की आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। इस इमेज में देखिए, आई थिंक इसमें ये थोड़े बड़े हो चुके हैं। ये जो चीज़ है ना, ये नीचे भी चली जाती है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, जो मैं बोल रही थी आपको, उसका तीन स्टेज है यहाँ पर। जब बच्चा छोटा है ना तो एकदम ऊपर रख सकते हो आप, क्योंकि वो अपने आप तो उल्टा उल्टेगा नहीं या निकल के भी नहीं आएगा, तो ऊपर वाले स्टेज में रख लिया। फिर ये जो जिसको जो बेड है ना, ये नीचे, ये तीनों स्टेज में चला जाता है। फिर जब थोड़ा बड़ा हुआ तो सेकंड में डाल दो, फिर और लंबा हो गया कि ये देखो इससे भी निकलने लग गया, बैठने लग गया है, तो फिर थर्ड में डाल दो। थर्ड थर्ड में क्या है, उसको पूरा खड़ा होना पड़ेगा, तभी भी वो निकल नहीं पाएगा। आई थिंक डेढ़ एक डेढ़ साल होने के बाद में इससे निकलने का ऑप्शन रहेगा, बट फॉर सेफ्टी रीजंस। तो ये तीन ऑप्शंस के कारण बहुत ईजी हो जाता है, मतलब लंबे टाइम तक इसको यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है बच्चा ग्रो अप कर गया आप इसको छोड़ो और दूसरा कुछ लेके आओ, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर आप ये जो टायर्स, मैं इसी का बात करती, टायर्स की वजह से बहुत ईजी होता था झूला देने में ताकि बच्चे को नींद आ जाए। मेरे वाले COT में ये वाली चीज़ नहीं थी जो कि इसमें है। इसमें कि आप टायर को ऊपर कर लो और नीचे ये यहाँ पे ये देख रहे हो, ये झूला वाला चीज़ हो गया, तो बच्चा को आराम से आप ऐसे ऐसे करके झूला दे सकते हो। This is a very nice feature. अगर आपको घर में ज़्यादा जगह नहीं है कि ले लेके घूमो तो एटलीस्ट इतना जगह तो है कि जहाँ पे वो पड़ा है उसी को ही हिला सको। सो ये बहुत अच्छा फीचर है। और यहाँ पर ये वाला जो है, आप कुछ बच्चे का टॉयज़ है या तकिया है या कोई भी एक्स्ट्रा सामान है, अगर कपड़े ही ले लो, तो आप इसमें यहाँ पे इसको खोल के एज अ स्टोरेज यूज़ कर सकते हो नीचे का जगह, जब तक आप नीचे बेड नहीं लगा रहे हो, ऊपर ही बेड लगा रहे हो तब तक के लिए। तो ओवरऑल लुक जो आएगा वो इसका ऐसा आएगा, आप देख सकते हो। यहाँ से स्टोरेज खुलता है, यहाँ पर बेड है एंड यहाँ पर वगैरह जो जो है वो है ही। एक और क्यूट सी फ़ोटो थी, मुझे लगा आपको दिखा देती हूँ। अभी बच्चे काफ़ी आउटग्रो कर चुके हैं, छः साल के हो गए हैं, तो मेरे पास अभी लाइव यहाँ पर है नहीं, वरना मैं आपको ज़रूर दिखाती। नेक्स्ट जिस COT की बात करने वाले हैं हम लोग, वो है एक Foldable COT. तो ये वाली COT बेड भी हमने यूज़ की हुई है। ये पूरी तरीके से फोल्ड होके ऐसे पूरा एक स्टिक की तरह बन जाता है, जिसको आप कहीं पे भी लेके ट्रैवल कर सकते हो। तो ये हमने एकदम शुरुआत में यूज़ की थी जब न्यू बॉर्न बच्चे थे तब। और आ, मैं अपने पेयर गई थी साउथ में, साउथ इंडिया में, फ्रॉम कोलकाता। तो मैंने ट्रैवल करते वक्त वो पूरा कैरी किया था, फिर वापस लेकर भी आई थी। तो I have travelled really long with this cot and it was very comfortable. बहुत अच्छा है अगर आप ज़्यादा ट्रैवल करते हो तो, तो बच्चे का COT आप साथ में कैरी कर सकते हो और उसमें सुला सकते हो। प्लस इसका एक और चीज़ जो मुझे बहुत पसंद आया था वो ये था, ये जो आप देख रहे हो ना, ये जो आप देख रहे हो ना, ये पूरा मैश है। मैश मतलब जाली है। तो क्या है, बच्चा अगर आप, आप अगर अकेले रहते हो तो ये बहुत काम आ सकता है आपके, क्योंकि बच्चा घर में अकेला है और कोई देखने वाला नहीं है, आपको जल्दी से कुछ काम निपटा के आना है, तो कभी बेड से गिर जाता है या कभी कुछ पकड़ लेता है, तो आप इसके अंदर बैठा दो बच्चों को, कुछ टॉयज़ दे दो बच्चे को, और ये बिल्कुल सेफ है। एक तो वो निकलेगा नहीं वहाँ से, दूसरा अगर बाई चांस गिर भी गया ना तो चारों तरफ एक सॉफ्ट जाली है, तो बच्चे को माथा में या कहीं पे, वो जो था वो वुडन था, ये एकदम सॉफ्ट मैश है, तो कहीं लगेगा भी नहीं। आप आराम से थोड़ी देर बच्चों को कोई खिलौना दे के, कोई कुछ दे के वहाँ बिठा सकते हो एंड कुछ देर तक आप अश्योर्ड रह सकते हो कि आप वहाँ प्रेजेंट नहीं भी हो, आप दूसरे रूम में भी हो, तो भी बच्चा बिल्कुल पूरी तरीके से सेफ़ है। तो इसको एज अ रॉकर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके एक साइड में टायर्स है, एक साइड में नहीं है। और ऑफ कोर्स इसमें भी वो मस्क्यूटो नेट का ऑप्शन है, वो सारे ऑप्शंस हैं। ये नेक्स्ट जो मैं बता रही हूँ ये COT तो नहीं है, बट ये आप बोल सकते हो इसी तरह से काम आ सकता है। अगर आप बच्चे को बेड पर ही सुलाते हो बट हमेशा डर लगता है कि गिर ना जाए, ये वाला जो बेड का रेल गार्ड है इसको लगाने से बिल्कुल अश्योर्ड रह सकते हैं कि बच्चा नीचे गिरेगा नहीं। So this was a very nice affordable and good option कि अगर आप ये भी नहीं चाहते कि एक COT ले आएंगे अभी ये साल भर बाद वो वेस्ट हो जाएगा, उसको कहाँ यूज़ करेंगे and all that, then you can definitely go for this option कि आप आराम से इसको यूज़ कर लिए, फिर आप कहीं रख सकते हो, अगर if you किसी को दे सकते हो या वो वट एवर, बहुत ज़्यादा खर्चा भी नहीं आएगा और आपका ईजीली काम भी बन जाएगा and it will be really safe for the child. और जब बच्चा खोल के साइड में भी रख दिया, it's not a big deal. So this was a very good option. यहाँ पर मैंने जितने भी कॉट्स या CRIBS के बारे में बातें की हैं सबका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप उसमें जाकर चेक कर सकते हैं। ये मेरा पहला इस तरह का वीडियो था कि किसी प्रोडक्ट को मैं आपको सजेस्ट कर रही हूँ कि डिसाइड करें कि कैसे लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए। तो अगर आपको इस टाइप की वीडियो अच्छी लगती है तो मुझे बताइए, तो मैं ऐसे और भी वीडियोस बना दूँगी। वैसे मैंने एक और वीडियो बनाई थी कि how to raise a positive child, ऐसे बच्चे को कैसे बड़ा करें जो शुरू से ही पॉजिटिव या सकारात्मक रहे। तो अगर आपको इंटरेस्ट है तो उसका लिंक आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, आप उसको क्लिक करके देख सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।